हेलो एवरिवन, वेल्कम है आपका मेरी कीचन में आज मैं आपको पेट की गरमी को दूर करने के लिए जैसे कि आज कल बहुत ज़्यादा गरमिया पड़ रही है पेट में गरमी हो जाती है तो पेट की गरमी दूर होगी, जलन दूर होगी और कपज की जो समस्या है वो भी दूर होगी और जो सरीर में कमजोरी आई हुई है कमजोरी दूर करने का आखों की रोसनी को बढ़ाने का एक ऐसा घरेलू उपाय लेकर के आई हूँ तो फ्रेंट्स इस वीडियो को लाश तक जरूर देखेगा क्योंकि हम खर्बूजा तो खाते हैं लेकिन जो इसके बीज होते हैं उन्हें हम फैंक देते हैं लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा इसका घरेलू उपाय बताऊंगी जिससे की बहुती ज़्यादा फाइदे हैं आम के आम और बुठलियों के दाम तो आज इस वीडियो को देखने से आपको डबल फाइदा होगा क्योंकि जो खर्बूजे के बीज होते हैं उन्हें हम अक्सर फैक देते हैं लेकिन इसके फाइदे के बारे में अगर आप जानेंगे तो कभी नहीं फैकेंगे खर्बूजे के ब जोडो के दर्द को दूर करते हैं तो इस तरह ऐसे आपको खर्बूजे के बीज हैं निकाल लेने हैं तो कभी भी आप खर्बूजे को बिल्कुल ना फैक किएगा इसके अगर आप फाइदे जानेंगे तो आपको बहुत ही जादा इससे फाइदा मिलेगा हमारे सरीर की कम कमजोरी को दूर करेगा और जोडों के दर्द को दूर करने में बहुत जादा हेल्प करता है सरीर में जो ठकान हो जाती है जादा काम करने की वज़े से हमारी ठकान को दूर करता है और इसके साथ साथ फ्रेंट से पेट में जो गर्मी रहती है पेट में जलन को दूर करता है क इसके साथ साथ आज मैं आपको इसके बहुत सारे फाइदे बताऊंगी इस वीडियो को लाश्ट तक बिना इसकिप के जरूर देखिएगा क्योंकि जो आज हम इसके खरबूजे के बीज की जो रेसिपी बनाने जा रहे हैं वो बहुत ही जादे फाइदे मन्द है अमेर्जिं इस तरह से आपको खरबूजे के बीज निकाल लेने हैं और एक मिक्सी के ग्राइंडर जार में आपको डाल देना है तो आप मिक्सी का छोटे वाला जार ले लीजेगा नहीं तो इस तरह का कोई आप जूसर ले लीजेगा जिसमें आप जूस वगारा बनाते हैं तो ये मैं दो चममच के करीब चीनी डाल सकते हैं, जैसे कि आपको मीठा पसंद है ज्यादे, तो आप इसमें दो चममच डाल देजी, अगर आपको diabetes वगर है, तो आप इसमें चीनी बिलकुल मत डाले, तो ऐसे आपको यह करना है आप इसमें थोड़ा सा पानी भी एड़ कर सकते हैं और इसका जो ढखकन लगा करके अब हम इसको ग्राइंट कर लेते हैं तो देखेगा फ्रेंट्स इसके अमेजिंग फायदे हैं बहुत ही अच्छी ये रेसिपी बनके तयार होती है जो आपकी सरीर की बहुत सारी बिमारियों को दूर करेगी तो आप खरबुजे के बीज को बिलकुल मत फैकेगा इसके फायदे इतने हैं बहुत ही जाद हैं आपक गर्मी के मोसम में अगर आप इसको पीएंगे तो पेट की गर्मी है वो दूर होगी कबज की समस्या है वो भी दूर होगी तो देखेगा मैंने इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और जो इसमें हम बीज होते हैं खरभूजे के विए अच्छे से पीश जाते हैं और वो छलने में उपर आ जाता है और जो बीज के अंदर की जो गीरी है वो पीश करके इस तरह से हमारे जूस के अंदर एड़ हो जाती है तो यह जूस पीने में भी बहुत ही टेश्टी लगता है और हमारे सरीर की गर्मी को दूर करता है हमारे सरीर में कमजोरी को दूर करता ह है सरीर में ठका नहीं होती है आंखों की रोसनी बढ़ती है तो आप इस तरह से गर्मी में खर्बुजा भी खाईए और खर्बुजे के बीज काई जूस बना करके पीए तो यह हुआ डबल फाइदा आम के आम और गुठलियों के दाम तो देखे फ्रेंक्स बहुत ही टेस्टी जूस बनके तयार हो गया है आप भी जरूर बना करके देखिएगा आज के बाद खर्बुजे के बीज को बिलकुल मत खहकिएगा बहार इस तरह से आप जूस बना कर पीएगे तो आपको डबल फाइदा होगा तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगे कोमेंट करके जरूर बताना वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना अब मिलते हैं अगली नई वीडियो में